अस्सलाम वालेकुम and welcome to Elitestore dot P K. आज हमारे पास हैं मैनुअल वाटर पंप्स। ये हमारे पास थ्री डिफरेंट साइजेस में अवेलेबल हैं। ये सबसे बड़ा साइज़ है, ये मीडियम साइज़ और ये स्मॉल साइज़ में है। साथ में इनके ये ट्यूब्स हैं, इसके साथ दो ट्यूब्स हैं क्योंकि ये बड़ा साइज़ में है, इनकी ट्यूब्स का साइज़ भी बड़ा है इसलिए ये दो हैं। साथ में इसके ये एक टैप है और ये है एक डस्ट स्टॉपर। ये मीडियम साइज़ में है इसलिए इसके साथ तीन ट्यूब्स हैं, एक टैप है और एक ये डस्ट स्टॉपर है। साथ में एक ये स्मॉल है, इसके साथ भी थ्री ट्यूब्स हैं, एक टैप है और ये डस्ट स्टॉपर है। ये कैंस के ऊपर लगाया जाता है ताकि आप अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग पानी ले सकें जितना मर्ज़ी आप चाहें। अब मैं इनको वाटर can के ऊपर इंस्टॉल करके इसको दिखाऊंगी कि इसको कैसे अप्लाई करते हैं। सबसे पहले तो ये इसका हेड है जिसे हम हैंड के साथ प्रेस करते हैं। ये इसका सिलेंडर है और ये है एक इसका स्क्रू जिसे हम टाइट करते हैं। इसे कैन के ऊपर लगा के टाइट करते हैं तो ये लॉक हो जाता है। सबसे पहले हमने इन दो ट्यूब्स को आपस में लगा लेना है। इसको इस होल के साथ लगाना है, दूसरी को भी आपने इसके साथ लगा लेना है। फिर इसको आपने कैन के अंदर डाल देना है। इस स्क्रू से आप इसे लॉक कर लें। आप इसे लॉक कर लेंगे तो ये हिलेगा नहीं। उसके बाद इस टैप को आप इसके साथ लगा दें और साथ में ये एक डस्ट स्टॉपर है जिसे आप जब यूज़ नहीं कर रहे इसे तो आप इसे एज अ डस्ट स्टॉपर भी यूज़ कर सकते हैं ताकि आपकी जो डस्ट है वो टैप के अंदर ना आ जाए। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे यूज़ कैसे करते हैं। अब इस गिलास में मैं आपको पानी निकाल के दिखाऊंगी। इस हेड से हम इसे प्रेस करेंगे और पानी आ जाएगा। आप देख सकते हैं कि पानी सेकंड्स में आ रहा है। ये बड़ी कैन है, जब हम इसे पानी निकालते हैं तो मोस्टली पानी गिर जाता है या मतलब जितना हमें चाहिए होता है उससे ज़्यादा निकल आता है क्योंकि कैन बड़ी होती है। लेकिन इसका ये फ़ायदा है कि इससे हम इसे प्रेस करेंगे और अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग हम जितना पानी चाहें इससे ले सकते हैं। इसके बाद एक हमारे पास है ये इलेक्ट्रिक Manual Pump. ये रिचार्जेबल है। इसके साथ आपको एक यू एस बी मिलती है जिससे आप अपना ये पंप को चार्ज कर सकते हैं। साथ में एक ये पाइप है और ये है इसकी सेम उसी तरह टैप, लेकिन ये स्टील में है। उसमें आपको थोड़ी सी फोर्स लगानी पड़ती है लेकिन इसमें आपको बिल्कुल भी फोर्स नहीं लगानी पड़ती। इसको आप इस बटन से प्रेस करेंगे तो ये चल जाएगा। ये भी मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ।
पहले इस पाइप को यहाँ पे इस होल के साथ आप लगा लें और इस टैप को, ये जो रबड़ वाली साइड है, इसको आपने इस होल के अंदर लगा लेना है ऐसे। इसको आप फिट कर लीजिएगा ऐसे, और सेम इसी तरह भी इसको आपने अपनी कैन के अंदर डाल देना है। इसमें भी मैं आपको दिखाती हूँ। सिंपली आपने इस बटन को पुश करेंगे तो आपका पानी ये चल जाएगा और आपका पानी निकल आएगा। जब आप इसको बंद करेंगे तो एक सिंगल ड्रॉप भी आपका पानी का नहीं निकलेगा। मतलब इससे आपका पानी वेस्ट नहीं होता। जब आप बटन को प्रेस करेंगे तो पानी आएगा, अगेन इसको प्रेस करेंगे तो पानी इसमें से आना बंद हो जाएगा, एक भी बूंद ज़ाया नहीं होगी पानी की। इस तरह से इसको यूज़ किया जाता है। मैंने जितना पानी लेना था मैंने ले लिया। अब मैं इसको यहाँ से प्रेस करूँगी तो ये बंद हो जाएगा। बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है ये, पानी को वेस्ट होने से बता बचाती है। और हमारी थर्टी डेज़ की रिफंड एंड एक्सचेंज पॉलिसी है। आप बाय करें, अगर आपको कोई भी इशू है तो आप थर्टी डेज़ के अंदर अपना पार्सल एक्सचेंज करवा सकते हैं। For further details visit our website and contact us on WhatsApp, Facebook and Instagram. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।